सडकों पर पानी भर गया है जिसके चलते लोगों को अब आवा जाही में जरूर दिक्कतों का सामना करना पड़ रहा है लेकिन गर्मी से लोगों को राहत मिली है और आज सुभा की तस्वीरे आपको दिखा रहे हैं ताच रगी आगरा की जहां देराज से ही जमा जम बारिश हो रही है पो नि sipनो के मोके बंतरे योगी आज इतिना दिल्ली के दोरे पर हैं सी अमयोगी आज नीती की बैटक में शामिल होंगे और सी योगी नीती आयोग की बैठक में स्तात मुद्दों पर यूपी की प्रगती रिपोर्ट रखेंगे इस में बुनियादी धाचा मोधी इस नीती आयोग संचालन परिशत की बैठक की अध्यक्ष्टा करेंगे आज भी बैठक की जो थीम है उसे रखा गया है आज की जो बैठक है वो वेक्सत भारत 2027 को लेकर ये थीम रखी गई इसके अलावा कल नए संसत भवन के उगाटन कारिकरम में मुख्यमांतरी यो और दो दिन मुख्यमांतरी योगी आधितिनाथ दिल्ली में ही बिताने वाले हैं क्या कुछ उनके कारिकरम रहेंगे और बैठक को लेकर क्या सा रजानकारी आपके पास देखिए आज सुबा दस बजे से नीतियायोग की बैठक शुरू होने वाली है उसमें मुख्यमांतरी योगी आधितनाथ जो है वो शामिल होंगे प्रदानमंतरी की अधिक्षता में ये आठ भी नीतियायोग की गवर्निंग काउंसिल की बैठक होगी इसकी जो थीम है वो रखी गई है विक्सित भारत 2047 उसमें टीम इंडिया का रोल तो उस थीम पर ये बैठक होगी इस बैठक में मुख्यमांतरी योगी आधितनाथ जो है भाग लेंगे और उत्तरप्रदेश में किस तरह से विकास का खाका तैयार किया रहा है किस तरह से पर स Edward केंद्र और राज सरकार मिलक्र इन सभी आयामों पर काम कर रहे हैं उस ety we can verde क brut recap में समिल Chapel को रहे हैं उसके ऑreg्याद में उसके लिहास से भी काफी ज़ादा खास हो जाती है क्योंकि सबसे ज़ादा लोकसभा की सीटे उतर प्रदेश में हैं और फोकस है 2024 का भारती जनता पार्टी के तबाम जहनकरी साजा करणी के लिए बहुत शुक्रिया पावन आपका और नगरी निकाश चुनाव में विजय कारों का शपत ग्रहन आज दूसरे दिन भी जारी रहेगा आज अयोध्या गुरकपुर कानपुर नगर और साती आगरा गाजियबा समेथ यूपी के कई और शहरूक में मेर और पार्षदों का शपत ग्रहन समाहरों होगा इसे पहले कल कई जिलों में मेर नगर पाली का और आज भी शपद ग्रहन का कारिक्रम कई जगा पर होगा जिसमें अयोध्या गूरकपुर कानपुर के कई शहर शामिल है ये कल की तस्वीरे आपको दिखा रहे हैं फिरोजबाद मेर कामनी राठोर का शपद ग्रहन समारोड डीम ने शपद दिलाई है और सतर वाडो के पार्शदों ने भी शपद ली है तो ये तासर जानकारी आपको बदा रहे हैं जहाँ पर सतर वाडो के पार्शदों ने शपद ली और चलिए अब बात कर लेते हैं मेरट की और जहांपर पुलिस और बदमाशों की मुटफेड हो गई है मुटफेड में हिस्त्री शीटर समेत 9 बदमाशों को पुलिस ने अरेस्ट कर लिया है बदमाशों के पास से पुलिस ने नौ एमेम पिस्ट्रल राइफल तमंचो और साथी दो कार बरामत की है S.P.E. ने बताया कि बदमाश महेंदरपाल व्यापारियों को डरा धंका कर उनसे वसूली करता था एक ब्यापारी ने हिस्ट्रीशीटर के खिलाफ थाने में मुकत्मा भी तर्श कर आया था जिसके बाद से पुलिस बदमाश की तलाश में चुट गई है पिछले काफी दिनों से ओल के ब्यापारियों से एक्स्टार्शन कर रहा था और उनसे चौथ हुसूली का प्रयास कर रहा था जिसके संबन्द में थाना फरा पर अभियोग पंजे कर था आज यस सूचना पर की उसका मुव्मेंट इधर हो रहा है ओल के पास बागई बारडर पर ठाना फरा और एसोजी की टीम द्वारा उसकी घेराबंदी की गई घेराबंदी के दौरान उसके द्वारा पुलिस पार्टी पर फायर किया गया जिसके जवाब में पुलिस ने फायर किया और महेंदर पाल के पायर में गोली लगी है 21 लाग की संपत्ती कुर्क कर ली गई है और डियम के आदेश पर कुर्की की कारवाई की गई काबोल पूर गौटिया में गैंक्स्टर की संपत्ती को मुनाधी के बाद में प्रिश्वासन ने कुर्क कर दिया और मौके पार सियो सिटी मजिस्ट्रीट भी मौझूद रहे 21 लाग 90 रुपे की संपत्ती को कुर्क किया गया और साथी भादी संख्या में पुलिस पल भी तैनात रहा 24 लाओ प्रिश्वासन ने कुर्णा से अद्रों